IND versus ENG dream 11 prediction, IND versus ENG यानी इंडिया इंग्लैंड के dream 11 stats plus info देखेंगे। ये मैच वर्ल्ड कप से पहले का मैच है, वर्ल्ड कप का वार्म अप मैच। दो वार्म अप मैच आज हमने कवर किए। टेलीग्राम पे आपको जो मैंने टीम शेयर करी थी, 30 लोगों में भी रैंक वन कर रही है, ठीक है। श्रीलंका वाले मैच में भी बहुत ही अच्छे से जीत रहे हैं। दोनों वार्म अप की मैच सिर्फ एक स्टार्टिंग है जो मैं आपको वर्ल्ड कप में देने वाला हूं। उससे पहले अभी तक यूट्यूब पे cric11forecast को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, क्योंकि इस वर्ल्ड कप तहलका मचने वाला है। अब यहाँ पे दोस्तों हम बात करेंगे आज इंडिया इंग्लैंड के वार्म अप मैच की, सारी डिटेल्स बताऊंगा, वीडियो अच्छे से देखना, काफी बढ़िया कर पाओगे। टेलीग्राम में नहीं जुड़े हो आपको दिखेगा, टेलीग्राम में मैं आपको लाइनअप्स के साथ दोस्तों ये भी बताता हूं कौन किस क्रम में आएगा, जो वार्म अप मैचेस है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्या रोहित शर्मा बैठ जाएंगे और यंग प्लेयर्स को वार्म अप करने देंगे? ये सब चीजें आपको मैच बना सकती हैं। तो एक चीज, अगर स्मॉल लीग खेलनी है पहले से ज्वाइन करके रखो, टॉस टाइम पे नहीं करनी, ठीक है। जहां भी खेलते हो आपकी मर्जी है। Then दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया यूट्यूब पे तो सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। 800 के की फैमिली वर्ल्ड कप से पहले पहले करवा दो, बाकी मर्जी आपकी है यार। मैं तो कोशिश कर सकता हूँ 1 मिलियन की अपनी ड्रीम की, जो मैं कर रहा हूँ 4 से 5 साल से। अब कितना पास आप लेके जाते हो वो आपके ऊपर है। अब गुवाहाटी में मैच है बरसपारा स्टेडियम में, बहुत ही अच्छा रन स्कोरिंग ग्राउंड है, यहाँ रन बहुत बढ़िया लगते हैं। 4 इनिंग्स खेली गई हैं, सब में 300 स्कोर हुआ है। अब वो 4 इनिंग्स यानी कि 2 मैच हुए हैं टोटल, आपको यहाँ दोनों देखने को मिल रहे हैं। इस मैच में इंडिया 376, 306 श्रीलंका, पेसर्स को ज्यादा विकेट। ये वाले मैच में स्पिनर्स को ज्यादा, 10 में से 6 फास्ट, लेकिन इंडिया ने वेस्ट इंडीज के द्वारा दिया गया 323 रन का टारगेट भी चेस किया। टोटली देखोगे 25 में से 17 फास्ट, 8 स्पिन को विकेट है। यही डेटा मैंने यहां समराइज भी किया हुआ है। एवरेज स्कोर आप देखोगे 348 लग रहा है, एक विकेट के लिए 53 रन की एवरेज निकल के आ रही है, क्योंकि रन स्कोरिंग इंडिया ने यहां बखूबी अच्छी करी है। और इंडिया इंग्लैंड के मैच में सेम एक्सपेक्ट करूंगा, हाई स्कोरिंग मैच। दरअसल अभी एक वार्म अप मैच चल रहा है, मैं उसका आपको अभी स्कोर भी दिखा दूंगा। लेकिन श्रीलंका ने डिसेंट अमाउंट ऑफ बल्लेबाजी की है, 260 270 के रन किए हैं, स्पिन गेम में आया वहां, वार्म अप मैच में स्पिन गेम में आया। सो स्पिनर्स को थोड़ा सा ध्यान रख लेना। अब वार्म अप मैच में कई बार बेस्ट विकेट यूज नहीं होता है, ये भी देख के चलना, अदरवाइज गुवाहाटी बहुत छोटी बाउंड्रीज है, रन लगेंगे बेमिसाल। अब एक चीज गौर करना आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, रिसेंट फॉर्म और फुल स्टैट्स इन्फो। लाइनअप क्यों नहीं वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। अब यहां पे सिंपली आप सबके स्टैट्स देख रहे हो इंडिया की टीम में जो जो प्लेयर अवेलेबल हैं। अक्षर पटेल का नाम नहीं दिखेगा, बाहर हो गए हैं, अश्विन को स्क्वाड में एंट्री मिल गई है। सबकी रिसेंट फॉर्म देख लो, ठीक है। अब मान लो केएल राहुल की देखनी है, इनकी स्कोरिंग सबसे पिछला मैच जो इन्होंने खेला 26, उससे पिछले में 52, उससे पिछली एट में 58 not out, उससे पिछले में बल्लेबाजी नहीं आई। इस साइन का मतलब है did not bat, ठीक है। उससे पिछला 19, 39, 111 not. I think ये वो मैच है जो एशिया कप का फाइनल था, इंडिया के ओपनर्स ने मैच जिता दिया था।
सबका फॉर्म देखने को मिल रहा है। जो फॉर्म में आ रहे हैं वो आ रहे हैं रोहित शर्मा, एक जीरो जरूर है लेकिन चार लगातार हाफ सेंचुरीज है जीरो के अलावा। विराट का फॉर्म अच्छा है, छप्पन और 122 आ रहा है, ठीक है। तो ये दो तो इंडिया के के खिलाड़ी है। ईशान किशन का डिसेंट फॉर्म है, शुभमन गिल का बहुत अच्छा है, 104, 74, 27, 121, ठीक है, बढ़िया खेले हैं। श्रेयस अय्यर 48, 105, सूर्य 72 50, इंडिया के मेन बल्लेबाजों का फॉर्म अच्छा है काफी। ऑलराउंडर जडेजा डिसेंट कर रहे हैं, विकेटों में भी आए हैं, स्पेशली इस ग्राउंड पे क्योंकि थोड़ा स्पिन देखने को मिला, काम आएंगे। हार्दिक है, वार्म अप करने चाहिए। शार्दुल ने थोड़ा स्ट्रगल किया बॉलिंग में, लेकिन प्लेयर हमें सबको पता है अच्छे हैं। और वार्म अप में कई बार इंडिया क्या करेगा, देखो सात सात बॉलर यूज कर सकते हैं। हो सकता है शमी पांच ओवर करे, सिराज पांच, कुलदीप आठ करें, बुमराह करें, शार्दुल करें, तो बॉलर्स इसलिए मैं कम प्रेफर करता हूँ वार्म अप मैचेस में। हालांकि ये नहीं है कि अगर आपको लगता है कोई बॉलर दस ओवर करेगा तो उसको आप छोड़ दो, बट फॉर्म आप सबका देख सकते हो। लाइनअप ध्यान रखना, यहाँ पे मैंने लिखा है इंडिया बैटिंग इलेवन, मैंने प्रोबेबल इलेवन नहीं लिखा। वार्म अप मैच में आपकी मर्जी है भाई, आपने ग्यारह प्लेयर नेम कर दिया कि यार ये ग्यारह खेलेंगे, आपने बारह नेम कर दिए, आपने तेरह नेम कर दिए। एग्जाम्पल के तौर पे आज न्यूजीलैंड ने क्या बोला, बोल्ट नहीं खेलेंगे भाई, हमारे बाकी प्लेयर्स में से हम खिला लेंगे। एक प्लेयर और थे I think will young जिनका नाम लिया था, नहीं खेलेंगे। सो आप उन दो प्लेयर्स को इग्नोर करो। लाइनअप के टाइम पे इतनी स्मार्टनेस दिखाओ। मैंने कुछ नहीं किया श्रीलंका के मैच में, शाकिब सबके कप्तान थे, उनको हटा दिया जैसी न्यूज मिली। आपको दो मिनट पहले ऑडियो भेजा, हटाओ। अगर मैच देखो, पथुम निसंका का सिलेक्शन ही नहीं है, हम कप्तान ठोक रहे हैं उनको, और फिफ्टी भी मारी उन्होंने, इसीलिए हम विन कर रहे हैं। वार्म अप मैच में कई बार आपको बेस्ट प्लेयर को नहीं चूज करना, ऐसे प्लेयर को चूज करना जिसमें कैलिबर हो, बट पास्ट में वो जस्ट चला नहीं, तो टीम उसको क्या करेगी, आगे धकेलेगी, मौका देगी। सो जनरली इंडिया की लाइनअप आप ये एक्सपेक्ट करते हो, बट मैंने बैटिंग इलेवन में शार्दुल और अश्विन को दोनों को रखा, क्योंकि इंडिया शायद दोनों से टेस्ट करवाना चाहेगी, दोनों थोड़ी बहुत बल्लेबाजी करते हैं, बाकी ये मेन बल्लेबाजी तो है ही, लेकिन लाइनअप ना के बराबर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे दूंगा, ठीक है। बाकी बोलोगे तो जल्दी व्हाट्सएप ग्रुप भी बना देंगे। मैं एक अक्टूबर के दिन बनाना चाहता हूँ व्हाट्सएप ग्रुप, बनाने को मैं आज भी बना सकता हूँ, लेकिन रिसेंट में जो कुछ हुआ उस वजह से मैं अभी जल्दी नहीं मचाना चाहता। एक अक्टूबर को मैं जरूर कोशिश करूंगा ग्रुप बना दूं, ठीक है। अब यहां आप सबके स्टैट्स देख रहे हो, हर एक प्लेयर का स्टैट। अब इंडिया में बल्लेबाजों का आप देखोगे स्टैट सबका तगड़ा है, ये देख लो आप, टॉप फोर फोर्टी प्लस, इनफैक्ट sixty six की एवरेज शुभमन गिल। यहाँ पे आप श्रेयस को भी ऐड कर लो भैया, जो बल्लेबाज आपको लग रहा है ना इंडिया के लिए टॉप सिक्स में आएंगे, कवर कर लो गुवाहाटी के ग्राउंड पे। शुभमन गिल, रोहित शर्मा, विराट कोहली जितने हैं कवर कर लो। मैं ये नहीं कह रहा कि इंग्लैंड के पास बॉलर्स नहीं है, अच्छे बॉलर्स है, लेकिन ये ग्राउंड पे रन स्कोरिंग होनी चाहिए। बट स्टिल आप मार्क वुड जैसे बॉलर्स को रखो, जो अच्छे बॉलर्स है उनको टीम में जरूर चयन करो, ठीक है। एक बार बॉलर्स के भी आप फुल स्टैट्स इन्फो जरूर देखना चाहोगे तो यहाँ आप बॉलर्स के फुल स्टैट्स इन्फो देख सकते हो, सबका रिकॉर्ड आपके लिए लिखा गया है। इंग्लैंड की फॉर्म पे आते हैं, इसमें सबसे पहले एक इनका मेन प्लेयर है जो रूट, हंड्रेड परसेंट कल खेलने चाहिए, मुझे नहीं लगता कोई रीजन ही नहीं है ना खिलाने का नंबर तीन पे, क्योंकि जो रूट का फॉर्म रिसेंट में खराब रहा है और सबको पता है इंग्लैंड के बेस्ट प्लेयर है वो, फैब फोर में उनकी गिनती होती है कोहली, विलियमसन और बहुत इंपॉर्टेंट जो प्लेयर्स हैं उनके साथ, ठीक है। लेकिन स्टीव स्मिथ भी है उसमें, ठीक है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट बात है, जस्ट आप फॉर्म पे नजर डालो, फॉर्म खराब है इनका, यहाँ स्कोरिंग ही नहीं आया है जो रूट का, उनतीस चार जीरो छह, तो आप इनसे अच्छा खेलना एक्सपेक्ट कर सकते हो, रन मारे ना मारे अलग है, तो रूट को तो जरूर रख लो। स्टोक्स ने अच्छा किया रिसेंट में, एक सौ बयासी हो सकता है रेस्ट में मिल जाए। और न्यूज आई है कि इनकी बॉलिंग के चांस बहुत कम है, ठीक है, ये मान के चलो बॉलिंग कम करेंगे अगर करते भी हैं तो, ना के बराबर चांस है बॉलिंग का। बेस्ट्रो है, बटलर है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेविड मलान है, ब्रूक है, बल्लेबाजी क्रम देखेंगे उस हिसाब से चलेंगे। फॉर्म में डेविड मलान का फॉर्म काफी अच्छा है, तीन लगातार अच्छी नॉक्स आई हैं। जॉनी बेस्ट्रो का वनडे फॉर्म थोड़ा सा कह सकते हो कि अच्छा नहीं रहा, लेकिन टी ट्वेंटी में अच्छा खेले थे और ये सिक्सटी थ्री एक वनडे में भी आया था इनका। बाकी बॉलर्स में सबके ओवर इनके डिवाइड हो सकते हैं, जो की रहेंगे मेरे हिसाब से आदिल रशीद रहेंगे, बरसपारा के ग्राउंड पे मुझे लगता है आदिल रशीद का अच्छा काम रह सकता है। बाकी सैम क्यूरैन, मोइन अली, लियाम थोड़े से ओवर, थोड़ी सी बल्लेबाजी, ये गेम बना जाते हैं, इनका ध्यान रखना। इनकी भी मैंने बैटिंग इलेवन लिखी है, इनका जो नंबर दस पे है डेविड विली, वो भी बल्लेबाजी कर सकते हैं। अब इनके ऊपर है भैया, वो क्यों खिलाएंगे ऐसे बॉलर्स को जो बल्लेबाजी ही नहीं करेंगे, तो सीधा सीधा सब बल्लेबाजों को वो खिला सकते हैं। बॉलिंग के टाइम क्या वार्म अप में बॉलिंग को ले बॉलर्स को ले, कोई दिक्कत थोड़ी है। मान लो कि आपने आधे मैच में बेन स्टोक्स को खिलाया, बल्लेबाजी करवाई, उसके बाद आपने बेन स्टोक्स की जगह कोई बॉलर ऐड कर लिया, वार्म अप मैच है भाई, आप कुछ भी कर सकते हो। सो लाइनअप ना के बराबर इंपॉर्टेंट है। स्टैट्स वाइज जो रूट मेरे हिसाब से इनके लिए बेस्ट है। डेविड मलान का स्टैट बहुत अच्छा मिलेगा सिक्सटी वन, बट मेरे नंबर वन प्लेयर जो रूट है, हालांकि थोड़ा सा स्ट्रगल किए हैं। Liam is also good, average भी अच्छा है और थोड़ी सी गेंदबाजी भी करते हैं। मोइन और सैम क्यूरैन का भी ये है। हैरी ब्रुक का इंडिया में आपको याद होगा आईपीएल में एक ही हंड्रेड का नॉक आया था केकेआर के सामने, उसके अलावा अच्छा नहीं खेले, लेकिन इंडिया के बाहर इनका ताबड़तोड़ रिकॉर्ड है, ठीक है, सबका रिकॉर्ड है। आदिल रशीद इंपॉर्टेंट है, क्रिस वोक्स है, each and every player record है दोस्तों, किसी का मैंने नहीं छोड़ा। लेकिन यूट्यूब पे सब्सक्राइब आपने नहीं किया तो आपने मेरा दिल तोड़ा, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले सब्सक्राइब करना है। चलिए अपनी टीम क्रिएट करने चलते हैं। दोस्तों आपसे मैंने टेलीग्राम पे शेयर करी थी टीम, जो कि मैच है न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का। सिमिलर टीम से तैंतीस लोगों में भी अभी मेरी रैंक वन है। मेरी किस्मत अच्छी नहीं थी, मैं सिर्फ दो ही कॉन्टेस्ट लगा पाया, वरना ये मैच हमारा बहुत ही बढ़िया जाता। मैं आपको टीम दिखा देता हूँ, आप चेक कर लेना सेम टीम है कि नहीं टेलीग्राम पे। हाँ, आपको मेरी टीम में बोल्ट दिखेंगे जो टेलीग्राम पे शेयर करी थी, लेकिन मेरे को जैसी न्यूज मिली बोल्ट नहीं खेल रहे, मैंने मैसेज डाल दिया मैं बोल्ट को हटा रहा हूं, उनकी जगह शदाब को डाल रहा हूं। सेम डिट्टो टीम है दोस्तों, वही टीम, इसमें शाहीन भी आपको नीचे दिखेंगे जो अभी तक कुछ नहीं है। ये फुल टीम थी और रैंक वन आ रही है सीवीसी के चलते ही, मस्त रैंक आ रही है क्योंकि कैप्टन वाइस कैप्टन देखो आधी जनता के यहाँ डिवोन कॉनवे थे, ठीक है। और इजीली आप देख लो तैंतीस लोगों में रैंक वन है, हेड टू हेड तो जीत रही है। दूसरा वार्म अप पे दिखा देता हूँ आपको, सिंपल कॉन्टेस्ट दिखा रहा हूँ, केवल छत्तीस रुपए वाला, ताकि आप समझो छत्तीस रुपए वाला कॉन्टेस्ट है, दस लोग हैं। मैं हेड टू हेड वगैरह तो जीत ही रहूंगा, अगर टेन लोगों में भी रैंक वन है मेरी। और फर्क देखो चार सौ के बाद रैंक टू वाला तीन सौ सैंतालीस आपस में भिड़ने हैं ये। और क्या हमारी सेम टीम है? एकदम वही सेम है जो आपको टेलीग्राम पे शेयर करी थी, लेकिन मैं कभी भी टीम प्रोवाइडर नहीं हूँ। मैं आके मेहनत करता हूँ, इन्फॉर्मेशन पूरी देता हूँ ताकि आप बेस्ट से बेस्ट टीम करो। और अगर आपको विनर बनना है, चैंपियन बनना है, तो वो चैंपियन आपको खुद से बनना है। आपको एक मोटिवेटर, गाइड, मेंटोर सब कुछ चाहिए। लेकिन विराट कोहली को अगर विराट कोहली बनना था तो उनको कोई और नहीं बना सकता, उनको खुद बढ़िया खेलना है। वैसे ही आपको भी बढ़िया करना पड़ेगा। लेकिन विराट कोहली को भी एक अच्छे कोच चाहिए थे, सचिन को भी एक अच्छे कोच चाहिए थे, ये चीज़ हमेशा याद रखना, ठीक है। तो ये है मेरी टीम। इसमें आपको याद होगा मैंने एंड में डाल दिया था तनवीर हृदय को मैं ले रहा हूँ शाकिब की जगह, जैसी शाकिब की न्यूज़ मिली। आपने नहीं भी लिया तो अभी शाकिब हृदय के सिमिलर ही पॉइंट है, ईजिली आपकी रैंक वन होगी। कैप्टन देख लो, सिलेक्शन नहीं है, वाइस कैप्टन की भी अभी बल्लेबाजी पेंडिंग है, सब कुछ बढ़िया चला, ठीक है। और आज के मैच में भी कोशिश करेंगे, क्योंकि वो हमारे हाथ में, गारंटी कभी किसी चीज़ की नहीं होती। तो फाइनल टीम तो आपको पता लग गया भैया, टेलीग्राम पे आएगी, लेकिन इस ग्राउंड को देखते हुए बल्लेबाजों का स्पेशल ध्यान रखना है। और विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे पहले मुझे एक धाकड़ प्लेयर मिलते हैं, जॉस द बॉस बटलर, और इंडिया से के एल राहुल। दोनों ही बहुत अच्छे विकेट कीपर है, दोनों मिडल ऑर्डर में आते हैं। अनलाइक टी ट्वेंटी जहाँ एक मोस्टली आपको ओपनिंग करते दिखते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको दिखेंगे ये नीचे थोड़ा थ्री डाउन पे, टू डाउन पे, हो सकता है बल्लेबाजी ना आए ज़्यादा अगर टॉप ऑर्डर चल जाए, बट ये दोनों बहुत काम के खिलाड़ी हैं दोस्तों। अच्छी विकेट पे मैं दोनों को लेके चलूंगा। देन जॉनी बेयरस्टो यदि ओपनिंग करते हैं लेना पड़ेगा। Ishan Kishan most likely middle order, but Rohit का नहीं पता यार, ईशान को मौका दे दे कि जाओ भैया तुम ओपनिंग करो, फिर ईशान का भी ध्यान रखना पड़ेगा उस केस में, है ना। बल्लेबाजी में शुभमन गिल ओपनिंग आने चाहिए जनरली। विराट कोहली नंबर तीन इंडिया से। बेन स्टोक्स पे मैं रिस्क ले रहा हूँ, पिछले मैच में एक सौ बयासी मारे, लेकिन न्यूज ये है बॉलिंग नहीं करेगी। बेन स्टोक्स के चलने के लिए बहुत ज्यादा पहले रूट का फ्लॉप होना, डेविड मलान अगर ओपनिंग पे है, जॉनी बेयरस्टो या हैरी ब्रुक जो भी ओपनिंग पे आएंगे उस हिसाब से चलना पड़ेगा, ठीक है। देन यहाँ मैंने क्या किया, रोहित शर्मा को रखा, again brilliant batter, expected to open, नहीं खेलेंगे नहीं ओपनिंग करेंगे तो मेरा काम है आपको बताना, जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी जो मेरे हाथ लगी वो आपको मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। कोशिश करूंगा अगर व्हाट्सएप ग्रुप कल ही बनाया तो वो भी आपको लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है। बाकी डेविड मलान है, श्रेयस अय्यर है, जो रूट है जिसपे जो रूट का सिलेक्शन बीस परसेंट हो मैं तो लूंगा भाई, मेन खिलाड़ी हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। देखने वाली बात ये होगी चलते हैं कि नहीं, मौका मिलेगा, रीजन मैं बता चुका हूँ वीडियो में। सूर्या है, हैरी ब्रुक है, दोनों का काम सेम है, इंग्लैंड के तगड़े हिटर है हैरी ब्रुक, इंडिया के सूर्या। ऑलराउंडर में मुझे लगता है जडेजा को प्रमोशन मिलना चाहिए, इंडिया देगी कि नहीं देखते हैं, लेकिन मिलना चाहिए बल्लेबाजी के तौर पे। देन लियाम है, हार्दिक है, दोनों अच्छे हैं, हार्दिक को जरूर रखूंगा। अब लियाम, मोइन, सैम क्यूरन सबका इक्वल सा काम है भाई, सब लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, कुछ ओवर फेंकते हैं। इंडिया पास बहुत सारे लेफ्टीज नहीं है, इसलिए मैं मोइन को प्रेफर नहीं कर रहा। मैं क्या करूँ, मैं लियाम को रख रहा हूँ और मैं सैम करन को रख रहा हूँ। सैम क्यूरन की जगह आप चाहो अश्विन को रख सकते हो, स्पिनर चल सकते हैं ग्राउंड पे। अक्षर इज नॉट अवेलेबल, इंजर्ड हो गए हैं। बॉलिंग में ज़्यादा जगह नहीं है। पीयूष भाई ये क्या किया, अब आपको समझना होगा बॉलिंग में मैक्सिमम बॉलर्स पाँच से छः ओवर करेंगे, दस ओवर करने वाले एक दो बॉलर ही बचेंगे। मैं बुमराह और कुलदीप जैसे बॉलर रखना चाहता हूँ, सो आप एक प्लेयर को कम कर सकते हो कहीं से। अभी क्या करते हैं, ये हमें क्यूरैन भी चाहिए, जडेजा भी चाहिए, लियाम भी चाहिए ही, बट रिस्क लेना है तो लियाम पे लिया जा सकता है फिलहाल। लियाम की जगह हम बुमराह कर लेते हैं और कुलदीप। ऑप्शंस में आप पास मार्क वुड है जो ब्रिलियंट बॉलर है, आईपीएल में याद होगा मैंने बात करी थी, डंडे निकालेंगे, पहले मैच में चार विकेट ली थी, मजे आ गए थे, इंपॉर्टेंट है, चाहे पांच ओवर करे विकेट टेकर है। सिराज कुलदीप जो खेलेगा, मान लो अगर इंडिया ने नेम कर दी है ग्यारह प्लेयर ही खेलेंगे, फिर तो इंडिया के बॉलर्स के ओवर कंफर्म हो गए, हम उनको ले लेंगे। जबकि इंग्लैंड ने अगर नेम नहीं किया, उनके बॉलर्स के कंफर्म नहीं हुए। सो स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी जो काफी इंपॉर्टेंट रहती है टॉस पे, ध्यान रखना। ऑप्शंस बहुत सारे आपको मिलेंगे, विली है, रशीद है, ठाकुर है, टॉपले बहुत अच्छे विकेट टेकर है, इस ग्राउंड पे राशिद भी चल सकते हैं, ठीक है। क्रिस वोक्स बल्ला भी घुमाते हैं, बॉल तो बहुत घुमाते हैं, स्विंग बॉलर है, बट अभी मैं बुमराह कुलदीप को लेके गया हूँ। ये है मेरी टीम फॉर द टाइमिंग. अब इसमें सीवीसी की बात कर लेते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने क्या किया, मैंने अपनी कप्तानी दी है विराट किंग कोहली को और वाइस कैप्टनसी दी है जो रूट को, ठीक है। दोनों टीम के नंबर थ्री जो मुझे बेस्ट लगते हैं, फैब फोर का दोनों हिस्सा है, दोनों को मैंने सीवीसी की है। ये मेरी टीम थी। वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट है अपडेट, टेलीग्राम में नहीं जुड़े, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। कोई आलतू फालतू की बात नहीं करी, बेस्ट इन्फॉर्मेशन दी है ताकि आप बेस्ट कर सको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके cric11forecast को सपोर्ट जरूर करें।